नमस्कार, स्वागत है आप सबका सीधी बात में मेरे यानी ओइनितम के साथ। 303 और वो भी अकेले, इस नंबर ने बहुत लोगों को ये सोचने में मजबूर कर दिया है कि क्या भाजपा के पास ऐसा क्या जादुई फॉर्मूला है जिस वजह से ये पार्टी इतनी भारी बहुमत से वापस आई है। बहुत लोगों को ये बिल्कुल पता था कि भाजपा ज़रूर वापस आएगी, लेकिन इस तरह से इतनी बड़ी बहुमत से वापस आने का कारण क्या है? ये विनिंग फार्मूला भाजपा का क्या है? क्या आज देश में, भारत में जिस तरह से चुनाव लड़े जाते हैं, उस वो सारी प्रति जो प्रति प्रोसेस है उसमें क्या बहुत ज़्यादा बदलाव आ चुका है? क्या भाजपा ये बदलाव लाने में सफल हो गई है, इसी वजह से ये लोग इतनी बड़ी बहुमत से वापस आए हैं? क्या it is all it's gone beyond political rallies, road shows? क्या ब्रांडिंग, मार्केटिंग, स्ट्रेटजाइजिंग और ग्रास रूट के साथ जो कनेक्ट होना चाहिए, ये सब अब चुनाव का एक अहम हिस्सा बन गया है? और क्या भाजपा के पास ये तगड़ा फॉर्मूला आ गया है जिस वजह से इस तरह का बहुमत से ये लोग वापस आए हैं? और कांग्रेस के साथ क्या हुआ? एक बार और कहाँ चुकी कांग्रेस, उनका आगे का रोड मैप क्या है, what is their revival strategy? इन सारी चीज़ों में सीधी बात करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में है कांग्रेस प्रवक्ता गौरव सोमानी, विकास त्रिपाठी जो असिस्टेंट प्रोफेसर है पॉलिटिकल साइंस के गुवाहाटी यूनिवर्सिटी में, और भाजपा के असम यूनिट के वाइस प्रेसिडेंट विजय गुप्ता जी, और साथ में है निहारेंद्र शर्मा जो कि जो निहारेंद्र भी भाजपा के यूथ विंग से है और चुनाव के दौरान ये सोशल मीडिया इंचार्ज है। तो स्वागत है आप सबका स्टूडियो में मेरे साथ सीधी बात में। और पहले ही चलते हैं विजय जी के पास जानने के लिए कि वो खास फॉर्मूला क्या है।
अरिंदम जी, आप जिस फार्मूले की बात कर रही हैं, पहले आपने ये कहा ब्रांडिंग, मार्केटिंग और स्ट्रेटजी। देखिए, मैं उस नॉमेनक्लेचर पे नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन मैं एक बात ये बड़े स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूँ कि आज जैसे आपके इस प्रोग्राम का नाम है सीधी सी बात, ठीक उसी तरीके से हमारे देश के प्रधानमंत्री, यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कि सीधी बात एक एक वोटर से, अगर एक परिवार में दस वोटर हैं, अगर कोई महिला है, कोई पुरुष है, कोई युवक है, तो उससे किस तरीके से हम सीधी बात कर सकते हैं, यह हमारा, आप ये कह सकते हैं कि हमारी स्ट्रेटेजी थी।
जी, हम्म। हाँ।
और हमारा आप उसको ब्रांडिंग कहिए या जो कुछ भी कहिए, वो you are free to say anything, क्योंकि we are living in the era of the competition and compare and the IT. But स्पष्ट ये है कि भारतीय जनता पार्टी जब 2014 का चुनाव लड़ी थी और 2019 का हम चुनाव लड़ करके जो दिखाए हैं रिजल्ट, पाँच साल के दौरान अगर देखें तो हम 2014 में हमारे पास तीन प्रमुख मुद्दे थे।
हम्म।
पहला था विकास का, डेवलपमेंट का, दूसरा था सुरक्षा का, security, security means internal, external and social security also, और तीसरा मुद्दा था कि सुशासन, गुड गवर्नेंस। पाँच सालों के अंदर में हमने सामाजिक सुरक्षा की बात अगर आप कहें तो प्रधानमंत्री जनधन योजना से लेकर के आज 150 से भी ज़्यादा हमारे पास स्कीम थी जो कि जनता से जुड़ने का साथ था। आज जब हमने उज्ज्वला में लोगों को जब गैस दिया गया तो महिलाएं कह रही हैं, अगर पुरुष कह रहा है कि भाई नहीं हमें भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देना है, तो महिलाएं कह रही हैं कि मैं तो मोदी को ही दूंगी क्योंकि मोदी ने मेरे को घर दिया, मोदी जी ने मेरे को टॉयलेट दिया, मोदी जी ने मेरे को एलपीजी दिया, मोदी जी ने मेरा बैंक अकाउंट खोला। यह जो रीच है, यह पेनिट्रेशन है, यह सीधी बात आज वोटर से करने के लिए प्रधानमंत्री आज पूरे, आज भारतीय जनता पार्टी का इतिहास ही नहीं, पूरे देश का इतिहास ही नहीं, पूरे विश्व का पॉलिटिकल अगर आप इतिहास देखें तो आपको कोई भी ऐसा प्रधानमंत्री आज तक नहीं मिला होगा जिसने इतने नीचे से जाकर के एक एक वोटर से, एक परिवार में अगर दस किस्म के वोटर भी हैं, चार वर्ग के भी वोटर्स हैं, तो सब तक पहुंचने का जो उन्होंने माध्यम किया था वह हमारी जो है राजनीति का प्रमुख अंग था। उसके साथ हम विकास के लिए ढेर सारी स्कीम लेकर के आए, युवाओं के लिए, बेरोजगार युवाओं के लिए, इसके बाद से हम पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए, सीनियर सिटीजन्स के लिए, इकोनॉमी हमारी जो आर्थिक व्यवस्था है उसके लिए, आज एग्रीकल्चर की बोलिए, स्पेस टेक्नोलॉजी की बोलिए, विदेशों में जिस तरीके से मान सम्मान इस देश का, जो देश कभी सोने की चिड़िया कहलाती थी, विश्व गुरु कहलाती थी, वापस उसकी प्रतिष्ठा करने के लिए, देशभक्ति के लिए, राष्ट्रभक्ति के लिए, राष्ट्र धर्म के लिए, ये हमारे जो है फार्मूले थे और उस फार्मूला का हमने भरपूर उपयोग पाँच साल में किया। और जनता का जो श्रद्धा और विश्वास, भारत की ही जनता ही नहीं, विश्व की ही जनता, आपने देखा होगा कैंपेन सिर्फ भारत में ही नहीं चले, भारतीय जनता पार्टी का कैंपेन भारत के बाहर भी चला और वहाँ हम लोगों ने, लोग कहते हैं ना कि लोगों को लाया जाता है, ये किया जाता है, रैली है, ठीक है, these are the part and parcels of the कैंपेन सब कुछ हमने किया यहाँ पे, विदेशों में हुआ। तो जिस तरीके से जनता का श्रद्धा और विश्वास मिला, भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संदेश में कहा कि वो नतमस्तक हैं और बड़े विनम्रता से भी जीत हम स्वीकार करते हैं और आने वाले पाँच साल में पुनः देशभक्ति, राष्ट्रभक्ति और राष्ट्रधर्म का पालन करने के लिए भारतीय जनता पार्टी अपने फार्मूले पर सही आगे बढ़ेगी।
हम्म। विजय जी आपके पास दोबारा आएँगे जानने के लिए कि what will be the road map for BJP going ahead. लेकिन विकास जी आपसे जानना चाहेंगे कि विजय जी ने जो जो भी कहा अभी, आप कितना सहमत हैं about all the all the schemes and the reach, the developmental schemes जो बीजेपी के रहे हैं, उसके बारे में आप कितना सहमत है about the performance of those schemes?
देखिए, चुनाव चुनाव जीतने के लिए नीति, नियति, नेतृत्व, सामाजिक आधार, इनकी सबसे बड़ी भूमिका होती है। तो जाहिर है कि भाजपा, भारतीय जनता पार्टी ने जो 2014 में जो उसको मैंडेट मिला था, जो एक बहुत निर्णायक माना गया था आसाम में जब बीजेपी ने सात सीट जीती, तो बीजेपी ने देखा कि चाय पट्टी में डिब्रूगढ़, लखीमपुर, जोरहाट, नौगांव और ये जो अपर असम जो हमेशा बीजेपी से एक अछूत क्षेत्र माना जाता था, वहाँ पर बीजेपी का उदय हुआ।
Hmm
यानी ये जो असम भाषी समाज है उसमें इसका एक समावेशन की राजनीति से दिखी थी।
hmm
इसी को ध्यान में रखते हुए इन्होंने सामाजिक गठबंधन की राजनीति की। ये दो दो तौर पर हुई। गठबंधन की राजनीति ने ही कांग्रेस को असम और पूरे पूर्वोत्तर में हाशिए पे ला दिया है।
hmm
Congress has been marginalized because of the aggressive coalition politics pursued by BJP. And in this, particularly the role played by Himanta Biswa Sarma, the campaigner, uh, the convener of the committee in 2016 election, and further uh, the convener of NEDA has been very instrumental. If you see today, if for instance in Nagaland, if NPP, uh, uh, NDPP, NDPP had uh, expressed its apprehensions regarding Citizenship Amendment Bill, but then too it remained within the fold of larger NDA.
या NDPP, हाँ ji,
So uh, BJP, through its formal informal alliance strategy, created a situation wherein despite resistance, most of the regional players remained within the BJP. I'll give you one data.
Vikas ji आपको थोड़ा सा मैं इंटरप्ट करूँ, करूँगी, माफ़ी चाहूँगी उसके लिए। गौरव जी, इन्होंने जो बात उठाई कि जो कोalition पॉलिटिक्स भाजपा ने खेला है उससे कांग्रेस को बहुत नुकसान हुआ है, आपका रिएक्शन?
देखिए, सर्वप्रथम तो मैं जनता द्वारा दिए गए जनादेश को विनम्रतापूर्वक स्वीकार करते हैं और भाजपा के प्रतिनिधि हमारे गुप्ता जी को बहुत बहुत उसके लिए बधाई देते हैं। अच्छा, आपने जैसा कहा कि मैं आ, इसका आंकलन किया जाएगा कि जो कांग्रेस ने फिफ्टी वन, हमारे शायद अभी इक्यावन सीट्स फिफ्टी वन दिखाया जा रहा है, fifty two, fifty two and alliance हमारे यूपीए का 95 दिखा रहे हैं शायद।
जी। फिफ्टी टू है शायद, fifty two. जी जी।
अच्छा, तो ये ये this is a big debacle for the Congress party, we agree to this.
हम्म
कहीं ना कहीं हमारी कमी रही है, हमारी पॉलिसीज़ कहीं ना कहीं कमज़ोर रहे हैं, बट इसका आंकलन और इसका विश्लेषण हाल ही में कल ही रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है।
हम्म
It will take time to introspect about the entire things. मेरे को लगता है इन टोटलिटी हमें इसको इंट्रोस्पेक्ट करना होगा।
हम्म।
I feel कि सिर्फ अब मेडि मेडिसिन एंड वैक्सीनेशन से हमारा काम नहीं होगा, it needs some serious operations and surgeries. अब जहाँ तक गठबंधन का इन्होंने बात रखी, मैं इनसे कुछ हद तक सहमत हूँ कि यस, कहीं ना कहीं नेशनल लेवल पे हो चाहे रीजनल लेवल पे हो, जो अलायंस का बेनिफिट हम देख रहे हैं बीजेपी को मिला है।
हाँ। हम्म।
यूपी आप देखते हैं, अगर आप in the context of Delhi देखते हैं तो they have gained on because of the हमारा अलायंस हम कर नहीं पाए, तो कहीं ना कहीं हम
हाँ, तो कहीं पे आपको वो लगता है कि कहीं पे वो डिसीजन मेकिंग में या you know while deciding on that particular factor कहीं पे वो गड़बड़ हो गया, कहीं पे।
बिल्कुल हमें ऐसा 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 महसूस होता है कि कहीं ना कहीं ये एक कारण रहा होगा। बट देखिए, आप अगर इस निर्वाचन को अगर एक मुख्य धारा को अगर आप देखते हैं कि 2014-2019 का निर्वाचन में क्या फ़र्क रहा है, तो देखिए 2014 का निर्वाचन पूरे के पूरे विकास के मुद्दों पे लड़ा गया था।
हम्म। हाँ। हम्म, हम्म।
उस वक्त हम स्मार्ट सिटी के बारे में बात किया जाता था, बुलेट ट्रेन के बारे में बात की जाती थी, Electricity, job एम्प्लॉयमेंट्स के बारे में बात किया जाता था।
Yes and a lot of jobs. हाँ, बिल्कुल।
बट आप इस पूरे प्रक्रिया को देखिए कि भाजपा द्वारा इस पूरे निर्वाचन में विकास का मुद्दा नहीं था। भाजपा द्वारा पूरे निर्वाचन में ये नहीं कहा गया कि हमने स्मार्ट सिटी नहीं बनाया, हमने बुलेट ट्रेन के बारे में नहीं बात की गई, मुद्रा लोन के बारे में नहीं बात की, की गई, जहां ग्यारह हजार करोड़ आज एनपीए के कगार पे है मुद्रा लोन।
हम्म।
उजाला स्कीम ये बता रहे थे, तो मेरे को I am very shocked, ये पूरे पब्लिक डोमेन पे है कि उजाला स्कीम्स में 80% सिलेंडर्स रिफिल नहीं हो रहे हैं। They are in not need of those cylinders, क्योंकि उनके पास उतना रिसोर्सेज नहीं है कि उसको रिफिल कर सके। ये इनकी स्टडी है, गवर्नमेंट की स्टडी है कि ये in this Ujala scheme was launched in a haste because देखिए इसमें दो चीज़ें मैं छोटी सी बोलना चाहूँगा और उसका अर्थात बताना चाहूँगा कि लोगों के पास फायरवुड बहुत सस्ते में अवेलेबल है, लोगों के पास कोयला बहुत सस्ते में अवेलेबल है, तो उसकी जो अवेलेबिलिटी है, हो सकता है इनकी मंशा बहुत अच्छी रही होगी, हो सकता है उनका मोटिव अच्छा रहा होगा, बट द इम्प्लीमेंटेशन कहीं ना कहीं लैगिंग था।
हाँ।
तो मेरा कहने का मतलब है, आज इन्होंने एक भी बार किसी भी तरफ से एक भी तरह से ये नहीं कहा गया कि नोटबंदी बहुत सक्सेसफुल रहा, हमें नोटबंदी के आधार पे आप वोट दीजिए। इन्होंने ये नहीं कहा कि स्विस बैंक पे हमने कहा था ब्लैक मनी हम वापस लेके आएंगे, हमने ब्लैक मनी नहीं लाया, आप हमें उसके लिए उसके आधार पे वोट दीजिए। देखिए जीएसटी के कंप्लायंस के इश्यूज में इन्होंने वोट नहीं मांगा। मेरे कहने का मतलब है कि कुल मिला के अगर आप देखेंगे तो ये विकास के मुद्दों पे ये इलेक्शन नहीं लड़ा गया था। जबकि दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो कांग्रेस ने कहा कि हम मुद्रा ये न्याय स्कीम देंगे, कांग्रेस ने कहा हम 22 लाख जॉब वैकेंसीज को इमीडिएट फिल करेंगे, 100 दिन का अमेरिका है हम उसे 150 दिन करेंगे, उसके बावजूद भी कांग्रेस लोगों के बीच इंपैक्ट नहीं कर पाई। इस मेरे कहने का मतलब है कि कांग्रेस कहीं ना कहीं उन बातों को लेके उस हद तक नहीं जा पाई लोगों के बीच में, और बीजेपी मेरे को ऐसा लगता है कि एक राष्ट्रवाद का जो एक सेंटिमेंट्स लोगों के बीच में बना है, एक नेशनल सिक्योरिटी को लेके जो लोगों के बीच में एक मंशा बनी है, वो एक बहुत हावी हुआ।
हम्म।
और रीजनल एंड जिसको हम कहते हैं धर्मीय जो पोलराइजेशन है वोट्स का, वो बहुत हावी रहा और इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट इलेक्शंस पे पड़ा। अब देखिए, कई कारण हो सकते हैं, it depends, समय लगेगा, धीरे-धीरे विश्लेषण किया जाएगा और उसके बाद हमें पता चलेगा कि किस कारण से हमने ये, what was the reason behind such a big debacle for the Congress party in this recent elections.
इस, इसका मतलब ये भी होता है गौरव कि कहीं पे आपके जो स्ट्रेटजिस्ट है, इंटरनल एडवाइजर्स है, they actually missed the point, they somewhere fail to you know understand, realise कि भाजपा का जो प्लानिंग है, स्ट्रेटजीज है, वो किस तरह से काम कर रहा कर रहा था, क्या उन लोगों का पॉलिसीज एंड प्लानिंग थे, उसमें कहीं पे आप लोगों का शायद एनालिसिस में कुछ
देखिए, मैं इस पे एक बात कहना चाहूँगा, आप अगर तीन महीने पहले के अगर पूरे परिवेश में अगर आप देखें, देश की राजनीति Pulwama, pre pre Pulwama and post Pulwama, pre Pulwama opinion polls channels में दिखाए गए थे।
hmm हम्म
उस वक्त एनडीए को बहुमत नहीं मिल रही थी, इनके सरकार के पास इंटेलिजेंट इनपुट्स थे कि we are not forming the government, BJP is not coming again with the full majority. Post Pulwama का आप एग्जिट पोल देखते हैं तो पूरा सिनेरियो चेंज हो जाता है। अच्छा, अब the bordering states covering bordering states adjoining to the Pakistan से राजस्थान, हरियाणा, जम्मू, तो इस तरफ BJP has gone like anything.
Hmm
Congress ने अपना वहां खाता भी नहीं खोल पाया। जब मार्टिर्स के डेड बॉडीज वहां लेके आए गए थे तो लोगों का सेंटिमेंट्स, it was like कि uh, मतलब you can not control the sentiments, and icing on the cake was the return of our brave air force, Indian air force pilot Abhimanyu.
hmm right
The way he was got back again to the country, that again gave a big boost to the voters.
या कैप्टन अभिनंदन।
एक सेंटिमेंट्स बहुत बड़ा प्ले किया and gone, definitely it has gone in the favour of BJP.
hmm
But ये एक आंकलन है, इसके साथ और भी कई रीजंस हैं जो which has led to the rise of the BJP.
Hmm Vikas ji, आपका क्या मानना है, ये जो भारी बहुमत आई आ गया है भाजपा के नाम, तो what is your analysis?
देखिए, कहीं ना कहीं अगर आप व्यापकता देखती है, जितने बड़े पैमाने पे बीजेपी ने चुनाव लड़ा और गठबंधन की जो राजनीति की और उसके साथ जो सबसे बड़ा फैक्टर रहा मोदी फैक्टर रहा, तो बीजेपी ये बात से नकारा नहीं जा सकता है कि कि राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दों ने बीजेपी को it provided a definite edge to BJP, but having a leadership and making leadership an issue, forging coalition with regional allies, they provided BJP a clear edge.
हम्म हाँ hmm hmm
I'll give you one example.
Ji.
BJP in all, uh, uh, the NDA in all won around 18 seats. There are confusion, some, uh, I was counting it is 18, but, but uh, yes, uh, I was counting it is 18.
या eight, between 18 and 19 we have a confusion there. Yes, आप सही हो उसमें। हाँ हाँ, it's actually 18.
For 14 seats have been won by BJP.
Ji. Hmm
Now, if you see, One of the major significant factors, like if you talk to anyone, Modi was an issue even in Northeast India. And when he came to Tripura campaign, for instance, when Prime Minister came to Tripura campaign, he talked about HIRA, you know, highway, internet ways, railways and airways.
हाँ.
So somehow the perception about development, the projection of prime ministerial leadership, the coalition. Now this coalition politics uh, really marginalized Congress, and in Northeast and in Assam in particular, the perception about uh, AIUDF aligning with Congress, whether there was an alliance or understanding, that is people to decide, but it led to heavy polarization.
Hmm. Alliance or not, yeah.
And owing to polarization of votes, uh, for instance, Congress was beneficiary in, uh, for instance, Nagaon and uh, Koliabor, but BJP was beneficiary in larger constituencies.
Hmm.
Like if you see the performance of BJP in Guwahati, or matlab there were candidates people were talking about two months ago uh, uh, why are BJP, why is BJP giving ticket to these candidates? But certainly all these things did not matter. What mattered eventually was that people were voting for a prime minister, and once they were voting for a prime minister, so there was a presidentialization of uh, system. As you said, that is there a, a new thing that is propping up.
Hmm.
So in that sense, campaign have become very central.
Yeah, that's emerging. हाँ.
There's a trend towards presidentialization of politics. You have a prime minister whose image is larger than life. Then uh, certainly policies matter.
Hmm. Hmm.
It is not if जो बात मैंने पहले भी कही, अगर आप चाय पट्टी में जाइए, डिब्रूगढ़, जोरहाट, तेजपुर, यहाँ पर जो वादा किया गया था छह समुदायों को कि आदिवासी दर्जा दिया जाएगा, उन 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 पे कुछ निर्णय और लिए गए और उन संभावनाओं को जागृत किया गया।
Hmm.
तो इन संभावनाओं की वजह से जो आदिवासी वोट जो शिफ्ट हुआ था, जो कि अली और कुली हमेशा यह माना जाता था, अगर आप राजनीति साहित्य पढ़ेंगी तो उसमें पाएंगी कि ये कांग्रेस का एक परंपरागत मतदाता था, लेकिन आखिर ये परंपरागत मतदाता भाजपा का मतदाता क्यों बना?
हाँ. हाँ, why that shift?
तो तो इसके लिए कहीं ना कहीं जो नीति निर्णायक मुद्दे रहे और जो नेतृत्व रहा और गठबंधन की राजनीति रही, एक सामाजिक स्तर पर कहीं ना कहीं बीजेपी ये जो चाय बागान के नेता हैं, जो आटसा है और, और इस तरह के समुदायों के साथ गठबंधन की राजनीति करते हुए औपचारिक अनौपचारिक कांग्रेस को सेध कर दी और आज कांग्रेस तीन सीटों पे है।
Yeah. Hmm.
अब वो तीन सीट कौन कौन सी?
Hmm. Hmm.
अगर आप देखिए, कांग्रेस की सीट एक है कोलियाबोर, दूसरी है Nagaon और तीसरी है बरपेटा।
Yeah. Nagaon. Nagaon. Yeah. Yeah.
तो आज कांग्रेस के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है कि उसके पास वो उन्हीं सीटों पर मजबूत है जहां पर एक सॉलिड मुस्लिम माइनॉरिटी वोट है। और ये कहीं ना कहीं से बहुत लंबे समय तक अगर कांग्रेस अपनी स्ट्रेटेजिक चेंज नहीं करती है और it does not pursue a strategy of outreach to communities, particularly the tea tribes, particularly the ethnic and indigenous communities, Congress would be losing the plot.
Hmm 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 then they they might end up losing everything. हाँ। Ji ji ji.
So the outreach is important.
Gaurav ji Gaurav ji.
कि मैं इनसे कुछ बातों में बिल्कुल सहमत हूँ कि रीजन धर्मीय जो पोलराइजेशन ऑफ द वोट्स था, रिलीजन रिलीजियस ग्राउंड पे जो वोट्स के पोलराइजेशन हुए हैं, it is not only at the north east और in in context to the Assam, ये, ये पूरे अगर हम देश के परिवेश को देखें तो it was throughout the country.
हाँ। हम्म।
आप वेस्ट बंगाल के रिजल्ट्स को भी देखते हैं तो लोगों का ये कहना है कि TMC voters just because of the religious polarization and religious sentiments they have they have ended up voting to for favouring in the BJP.
Ended up voting for
देखिए, इसमें दो तीन बातें हैं। अब जहां तक यूडीएफ को लेके जो संशय बना हुआ रहता है लोगों में, ये स्पष्ट था कि कांग्रेस यूडीएफ के साथ नहीं जाएगी और ये आज से नहीं, हमारा स्टैंड जब से यूडीएफ के साथ रहा है, हमने हमेशा ये स्टैंड रखा है कि Congress is not going with the UDF.
हम्म।
But आपको इन चीज़ों को समझना पड़ेगा, this is politics. हम अगर बोलते हैं कि हम कांग्रेस यूडीएफ के साथ नहीं जा रही है तो हमारे जो प्रतिद्वंदी है, जो पार्टी है, वो यही बोलेगी कि, कि हम कांग्रेस यूडीएफ के साथ एक तालमेल है, because वो यही चाहते हैं कि कांग्रेस का एक टैग लगा रहे कि ये दे आर द यूडीएफ या फिर एक, एक माइनॉरिटी बेल्ट के साथ ही कांग्रेस जुड़ी हुई है और हम एक मेजोरिटी बेल्ट के साथ जुड़े हुए हैं, आप हमें वोट दें, हम बांग्लादेशी पार्टी के साथ नहीं हैं, हम इसके साथ नहीं हैं, हम उसके साथ नहीं हैं, हम एक हिंदुत्व का एजेंडा लेके चल रहे हैं, हिंदू के एक, एक आइडेंटिटी को लेके चल रहे हैं, आप हमें वोट दीजिए। These are the propaganda of politics we need to understand. अगर कांग्रेस यूडीएफ के साथ गठजोड़ करती या गठबंधन करता तो बरपेटा में हमारे कैंडिडेट यूडीएफ के अगेंस्ट में खड़े नहीं होते, धुबड़ी में हमारे कैंडिडेट खड़े नहीं होते, करीमगंज में हमारे कैंडिडेट खड़े नहीं होते। अब आप अगर आप बोलेंगे कि यूडीएफ
उसके लिए उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी बीच में आपको रोकने के लिए गौरव, लेकिन उस उसमें तो बदरुद्दीन अजमल का कहना है कि आप लोगों के साथ उनका अंडरस्टैंडिंग हो चुका था, सम सीनियर कांग्रेस लीडर्स के साथ हो चुका था, लेकिन आप लोगों ने बैक स्टेप किया एआईयूडीएफ को।
इस इसमें इसमें देखिए, बदरुद्दीन अजमल हमेशा ये चाहते हैं कि कांग्रेस के साथ उनका अलायंस हो। आप किसी भी इलेक्शन से पहले देख लीजिएगा, it is Badruddin Ajmal who initiate the process of the alliance with Congress, and आप किसी भी इलेक्शंस पे देखिएगा, it is the Congress who has always objected with the alliance with the UDF.
AIUDF
Now you can come to any conclusion, इसके तर्क और वितर्क का कोई अंत नहीं है, बट ये हकीकत यही है,
जी। कि ऐसा कोई अंडरस्टैंडिंग या कुछ नहीं था।
कोई तरह का अलायंस नहीं था, बिल्कुल नहीं था।
मैं आ, हमारे डिस्कशन में अभी लाना चाहूँगी निहार को, आ, समझना चाहेंगे कि the role of social media आज के दिन में बहुत महत्वपूर्ण है। Facebook, Twitter, Instagram, all of these make a lot of, uh, you know, it's very important, it's part of everybody's uh, daily life now. तो uh, आप लोगों का किस तरह का जो आप सोशल मीडिया में किस तरह से आप इसको आप लोग इतनी अच्छी तरीके से, I am sure you must have done a brilliant job, which is why the 300 plus number.
Thank you.
तो थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए।
जी देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो social media and IT team जो है वो बहुत पहले से ही बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ये सब मानते हैं। और ये कहते हुए मुझे गर्व हो रहा है कि इसकी जो इस ये जो डिपार्टमेंट है इसकी स्थापना लेकिन आडवाणी जी के टाइम से ही हो रहा था, लेकिन पिछले 2014 के जो इलेक्शन थे उसमें से एक इसमें एक तेजी आई और लोगों लोग सोशल मीडिया के जरिए इसका कैंपेन शुरू हुआ।
हाँ। हम्म।
सिर्फ हम लोग ही नहीं, सभी पार्टियां करते हैं। लेकिन हम लोग का मुद्दा ये रहता है जैसे कि हम लोग इसलिए नहीं कि भारतीय जनता पार्टी को जितवाना है, भारतीय जनता पार्टी को वोट दीजिए, इस मुद्दे को लेकर हम लोग सोशल मीडिया नहीं करते। हम लोग करते हैं कि भाजपा और माननीय माननीय मोदी जी के सरकार के द्वारा, असम के राज्य सरकार के द्वारा, प्रदेश के सरकार के द्वारा जो जो स्कीम्स लाए गए हैं उसको लोगों तक पहुंचाना है। क्योंकि आजकल आप लोगों को पता चलेगा कि यूथ सोशल मीडिया के साथ ज़्यादा जुड़े हुए हैं, वो न्यूज़पेपर से ज़्यादा वो सोशल मीडिया में रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
रात सुबह उठते ही वो सोशल मीडिया, रात तक भी।
सुबह उठते ही या रात को सोने से भी ज़्यादा वो लोग हाँ।
तो साथ ही साथ अभी जितने भी हम लोगों के सीनियर्स लोग हैं वो भी सोशल मीडिया से धीरे धीरे जुड़ने लगे हैं।
हम्म।
तो हम लोगों का क्या रहता है कि ये हम लोगों का एक दिमाग में रहता है कि हम लोग जितना जितना हो सके अपने सारे स्कीम्स को, अपने पॉजिटिव जितने काम है, कंस्ट्रक्टिव काम है, उनको लोगों तक पहुंचाए, हर एक स्कीम को पहुंचाने का।
हम्म।
जब चुनाव आ चुका था तब ये सही है कि हम तब चुनाव के कैंपेन में भी जुड़े थे और सिर्फ मैं और मेरा एक बहुत बड़ा टीम है और साथ उन लोगों को कहीं नहीं, हमारे असम में, मैं भारत के बाकी हिस्सों का बात नहीं करना चाहता अभी, हमारे असम के साथ साथ असम में पूरे जगह पे हर डिस्ट्रिक्ट में हर बूथ लेवल तक लोग सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करते हैं, वो लोग हम लोगों को बताते रहते हैं, वो लोग भी हम लोगों के लिए लिखते रहते हैं। मैं ये नहीं कहना चाहता कि वो लोग कैंपेन कर रहे हैं, वो लिखते रहते हैं।
जी।
तो आज आप लोगों के जरिए मैं उन लोगों का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ जो लोग हम लोगों के साथ हैं, हम लोग जिनके आशीर्वाद से हम लोग आगे बढ़ चुके हैं।
हाँ। चलिए अभी एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद आते हैं और ढेर सारी इश्यूज हम लोगों को यहाँ पे डिस्कस करने हैं रिलेटेड टू द इलेक्शंस, और ये भी गौरव से मैं जानना चाहूँगी कि कांग्रेस के लिए आगे का रोड मैप क्या है। Welcome back. अभी हम सीधे चलते हैं विकास विकास जी के पास, थोड़ा सा एनालाइज करते हैं, विस्तार से देखते हैं, एक बार और नज़र डालते हैं कि ये जो परिणाम आया है, और एक नज़र डालते हैं नॉर्थ ईस्ट के जो परिणाम है उन सारे सीट्स में आ, क्या किस तरह का इस बार का मैंडेट रहा है और क्यों? पहले विकास जी हम जानना चाहेंगे जो नौगांव का सीट है उसमें कांग्रेस का जीतना आ, क्या आ, ये एक फैक्टर हो सकता है कि राजन गोहाई का यहाँ पे भाजपा का पिछले लगभग 25 साल का काफ़ी दबदबा रहा, अचानक से कांग्रेस उनको हटा हटाया जाता है और भाजपा दूसरे कैंडिडेट को वहाँ पे लाते हैं। Could that be one of the reasons?
Actually, uh, you have you have to understand uh, Nagaon and Kaliabor uh, seat in totality.
Hmm.
You know, uh, understand one thing that during last election, AIUDF contested both the seats and it also secured sizable number of votes.
Hmm.
So it had a decent vote share. So once, uh, you know, I tell you, overall, if you see on the 543 Lok Sabha seats, candidates have not mattered as much as the uh, prime ministerial candidate.
The leadership, the leadership factor?
People across the states were voting for a prime minister, as I said. But going back to these constituencies, uh, you know, had, uh, of course, Rajan Gohain has worked a lot.
Hmm.
He had been a party cadre since uh, its inception. But Rupak Sharma got decent and sizable vote share, and he was contesting till the very end.
Hmm.
He was not, uh, it is not that uh, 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 Pradyut Bordoloi has got a walkover. It is only because of AIUDF did not put up a candidate, both in uh, Kaliabor as well as Nagaon, that Congress was able to secure its seat.
Right.
And secondly, uh, Pradyut Bordoloi is also uh, an experienced candidate. Uh, so th these, these two things mattered a lot.
Yes, of course. A former minister.
But as I said, that vote uh, for BJP MPs has uh, essentially been a vote for Prime Minister. And uh, the leadership factor and the coalition strategy in these two constituencies also mattered. Since there was no AIUDF candidate, uh, it was easy. But if you go to, for instance, in Guwahati or other uh, constituencies, like for instance in Silchar, BJP could win this uh, constituency uh, precisely because uh, the, the
या वो सिलचर के बारे में भी मैं जानना चाहूँगी कि गौरव से भी मैं जानना चाहूँगी कि what is what is the factor जहाँ पे you know कुछ गड़बड़ हुआ और सुष्मिता देव जैसे strong candidate she had to end up losing.
देखिए, आप एक कंस्टिट्यूएंसी को लेकर अगर हम बात करेंगे तो थोड़ा मुश्किल होगा बताना।
Hmm hmm hmm
आप, आप किसी भी, अब जैसे बरपेटा की अगर हम बात करते हैं तो बरपेटा में UDF was playing, Congress was playing, UDF को अढ़ाई लाख वोट के आसपास मिला है और कांग्रेस अगर जीतती है वहाँ पे तो वो सिर्फ माइनॉरिटी वोट बैंक के बदौलत नहीं जीत सकती, वहाँ दूसरे वोट बैंक पे उनको वोट दिएँगे, देना पड़ेगा तभी वो जीत पाएगी।
हाँ। Factors, yeah.
तो देखिए, हर कंस्टिट्यूएंसी का एक डेमोग्राफिक पैटर्न होता है और असेंबली पैटर्न, पॉपुलेशन पैटर्न उस पर डिपेंड करता है।
Hmm.
मेरे को ये लगता है सिलचर और बराक वैली और असम की जो पॉलिटिक्स है उस पर थोड़ा सा अंतर है। इस बार ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल था उसका इम्पैक्ट जरूर बराक वैली में रहा है। हालांकि वहाँ काफ़ी हद तक हमने उस, उसको न्यूट्रलाइज करने की कोशिश की। मेरे को एक लगता है कि वो एक शायद मुख्य कारण बन सकता है, बट कहीं ना कहीं देखिए जो एक हवा रहती है कि पूरे के पूरे नेशनल, पूरा का पूरा एक पूरे भारतवर्ष में एक जैसा माहौल बन रहा था, तो उसका कहीं ना कहीं एक इफेक्ट हर कंस्टिट्यूएंसी में हुआ है और जिसके कारण कहीं ना कहीं हम लूज किए हैं ground.
Hmm.
But still I feel we have a very decent percentage of vote share in Silchar also where we have lost the ground. If you say about uh, Mangaldai, if you talk about, if you talk about other constituencies, we have a very decent vote share also.
Yeah.
So it is, it's, it's a matter of time. It needs introspection, deep introspection. और हमें लगता है कि it's, it's, it's just a difficult time for us, and we'll be back again. We'll be back with a full uh, enthusiasm. आप, हम ये समझते हैं कि 44 हमारा ऑपोजिशन में हम थे और आज हम 50 है, लेकिन 44 रहने के बावजूद भी we were a very strong opposition, and this is this is the good thing about the democracy, and will be will act as a very good opposition, and let's see how we learn from here, from the mistakes here.
Mm-hmm. Yeah, but you're, um, I'm sure. Um, um, Vikas ji आपके पास आना चाहेंगे। ये सिटीजनशिप बिल ये काफ़ी बड़ा मुद्दा बन गया था पूरे नॉर्थ ईस्ट में। हम लोगों ने <coughs> बहुत प्रोटेस्ट देखे, काफ़ी वायलेंस भी हुआ था अगेंस्ट सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, लेकिन जो परिणाम आया चुनाव का वो तो बिल्कुल लगता है जैसे ये कोई मुद्दा ही नहीं रहा आम जनता के लिए। तो इसको आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल जैसा कि जो जब एजीपी वापस आ गई है एनडीए के फोल्ड में, तो वो एक बहुत बड़ा ट्रिगर फैक्टर था बीजेपी के कंसोलिडेशन का।
हम्म
Had BJP gone alone, so it would have been very difficult for BJP, not only in Assam, but across Northeast. The coming back of AGP, and AGP was able to give a definite fight uh, because Kumar Deepak Das in Barpeta, initially he was having a lead by good margin.
leading Ji.
So, you know, once AGP was back, so the whole idea about indigeneity and the whole idea about Assamese identity, the question of the, the, the issue of development was favoring BJP, but the identity question also favored BJP once you had brought AGP and then BPF.
AGP came back. लेकिन उसमें कहीं आपको ये लगता नहीं है कि क्योंकि AGP has finally drawn a blank, तो कहीं पे एजीपी एज अ पार्टी उन लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ इस बीजेपी के साथ जुड़ने जुड़ने की वजह से। गौरव, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं?
देखिए, हाँ, मैं इसमें ये कहना चाहूँगा कि यस, ये पूरे अगर निर्वाचन को अगर ठीक से विश्लेषण किया जाएगा तो biggest loss is for the AGP.
हाँ, हाँ।
ठीक है, they have they have lost the identity of regional party, number one, and number two, they contested in three constituencies and they lost all the three constituencies.
Yes, as a regional party, it's something very, one of the most indigenous parties. Yes, all the three.
Now what they are left over with, कि they have to go again, no, you have to run behind a party कि हमें you have to, हमें राज्यसभा का सीट दे दो, हमें आप ये दे दो, हमें आप वो दे दो, because they have lost their identity.
Yes.
इनका जो एक रीजनलिज्म का आइडेंटिटी था, they have compromised with that regional identity.
ji बिल्कुल, बिल्कुल।
And that again AGP, जैसे विकास जी ने कहा, आई एकदम agree point to point with him that there were two factors.
हम्म,
There were two factors uh, regarding the uh, uh, AGP and BJP coalition, and uh, uh, regarding the Citizenship Amendment Bill. What I feel, Citizenship Amendment Bill, uh, the Regional Students Union and uh, the AGP were the uh, two main uh, constituents of uh, who were pro protesting against this bill.
hmm.
And I still feel कि uh, regional जो students organizations जो थे, उनका role इस elections में it was not seen against those forces.
Yes, the North East Students Organisation.
And again AGP coming with the BJP in going in coalition with the BJP again turned down the things. So कहीं ना कहीं इसका
Vijay ji, आप हल्के हल्के
नहीं, मैं गौरव जी, गौरव
एडवांटेज कहीं ना
मुस्कुराहट आपके चेहरे में।
जी, गौरव जी किस तरीके से शिफ्ट कर रहे हैं आप देखिए कि इनके, इनके नेता तरुण गोगोई ने कहा कि हम सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को जिस तरीके से भुनाना चाहिए था हमने नहीं किया। मेरा सवाल ये है कि देखिए, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल के लिए कांग्रेस अगर आज कहे कि एजीपी और आसू को ये सहारा लेकर के उनको ब्लेम करके अपने आप को वो सुरक्षित करना चाहे वो करे, उससे हमसे कोई लेना देना नहीं। लेकिन मुद्दा यह है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, मैं आपको सही बताऊं कि यह दुष्प्रचार किया गया था।
हम्म।
एक जिसने भी किया, मैं किसी व्यक्ति का नाम या किसी पार्टी का नाम नहीं लेना चाहता हूं, ये एक तरह से अपप्रचार था, दुष्प्रचार था। Citizenship amendment bill Bharatiya Janata party का स्टैंड बहुत ही क्लियर था और शुरू से ही क्लियर स्टैंड और स्पष्ट जो आपका स्टैंड जब रहता है तो जनता आपके साथ रहती है। मैं आपको बताऊं, अब सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल का अब बराक वैली में प्रभाव है, ब्रह्मपुत्रा वैली में प्रभाव नहीं है, आंदोलन हुआ, आसू है, एजीपी है, हमारे फोल्ड में आ गया। These are the part and parcel of the analysis. Question is this कि जब भी देखिए, मैं आपको पहले भी कहा था कि नीति, आपकी नीतियां क्या है बड़ी स्पष्ट होनी चाहिए, नेतृत्व क्या है, नेतृत्व में क्षमता होनी चाहिए और नियत आपकी साफ होनी चाहिए। आप बोलेंगे अभी कुछ, करेंगे कुछ। आज अलायंस, अलायंस के साथ में भी आप बोलेंगे कुछ, करेंगे कुछ, तो आपकी नियति पे प्रश्न चिन्ह है, आपकी नेतृत्व क्षमता पे प्रश्न चिन्ह है, आपकी नीतियों पे प्रश्न चिन्ह है। तो सवाल आज नीतियों की है, सवाल आज नेतृत्व क्षमता की है, सवाल आज नियत आपको जो है इंटेंशन की है। ये सब चीज़ नहीं देख करके हमारी गलती, हम फेल हुए, हम एजीपी को दोष दें, हम जो है यूडीएफ को दोष दें, इससे काम नहीं चलेगा। अगर मैं सही कहता हूँ कि आज हम भारत एक बहुत बड़ा ये बहुत बड़ा देश है और हमारी जो गणतांत्रिक व्यवस्था है, डेमोक्रेसी है, उसको एलाइव करने के लिए हम तो चाहते हैं कि भाई कांग्रेस भी आगे बढ़ करके हमारी जो डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी है उसको उसके अपलिफ्टमेंट के लिए आगे बढ़े। देखिए, आप अभी इन्होंने कहा है रिलीजियस
विजय जी, उस टॉपिक में जाने से पहले गौरव जी को रिस्पॉन्ड करने देते हैं,
धर्म के नाम पे,
देखिए, इन्होंने
जी
आपने जो इश्यूज उठाए।
कहा कि हम किसी के माथे मंड रहे हैं कि इसके कारण हम हारे हैं, ऐसा नहीं है।
हाँ,
हम इसका एक छोटा सा विश्लेषण कर रहे हैं कि एजीपी का स्टैंड सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लेके क्या था और बीजेपी का स्टैंड क्या था। They were both part apart, they were both apart.
yes yes, poles apart, absolutely.
ये एन, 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 ऐसी नौबत आ गई थी कि इन्हों इन लोगों को ऐसी नौटंकी करनी पड़ी थी कि हम रेजिग्नेशन दे रहे हैं, मंत्री पद से रिजाइन रेजिग्नेशन दे दिया और मुख्यमंत्री उसे एक्सेप्ट नहीं कर रहा, राइट।
हाँ, निकल गए थे, निकल गए थे, एजीपी निकल गए थे। हाँ
तो देखिए, इनसे हमें नहीं सीखना कि हम किस नीति पे बात करें, हम क्या बोलते हैं और हम क्या करते हैं। कांग्रेस का stand was very clear from the beginning कि we are against anti anti citizenship amendment bill.
बिल्कुल नहीं। आप बराक वैली में, बराक वैली में आपको
आप लोग आप लोग
इसमें
याद करा देता हूं,
बराक वैली
इसमें इसमें भी मैं आपको
नहीं मैं
में आप लोग
बताता हूँ,
आपको बता देता हूं कि
दूसरे बोल रहे थे।
इसमें भी बताता हूँ।
तरुण गोगोई जी ने ही कहा था, तरुण गोगोई जी ने कहा था कि जितने भी हिंदू आए हैं मैं उनको सिटीजनशिप दूंगा।
देखिए,
2014 के वोटर लिस्ट को भी आप मानने के लिए तैयार हो गए थे। तो मैं मैं बार बार ये बात कर रहा हूं कि आपकी नीतियां गलत है।
देखिए देखिए अगर अगर ऐसी बात होती तो पार्लियामेंट में, संसद में सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लेके कांग्रेस ने जो रोल प्ले किया, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लेके आप राज्यसभा में सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल पारित नहीं कर पाए, ये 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 केवल कांग्रेस पार्टी का स्टैंड होने के कारण आप ये पार नहीं करना, पर आप आपने इस, इस मुद्दे को उस वक्त भुनाया, आपने लोगों के सेंटिमेंट्स को खेले।
सुनिए, नहीं मैं आप गौरव जी, नीतियां अगर सही होती, नीतियां सही होती तो आपका ये रिजल्ट जो आज हुआ ना, देखिए नहीं, सिटीजनशिप हमारा नहीं नहीं मैं तो बारी सुनिए, मैं भारतीय जनता पार्टी के जन्म काल से नहीं, गौरव जी मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात को आप सुन लीजिए, नहीं मेरे आप बार बार उसी बात को कह रहे हैं, मैं आपको स्पष्ट कर दूं, आपने मेरे मैंडेट
नहीं, देखिए मैं आपको स्पष्ट बताता हूं, देखिए संसद में संसद में आज एंटी सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल आप क्यों नहीं पारित कर पाए?
मेरे को बोलने दीजिए, मेरे को बोलने दीजिए।
हाँ, एक बार
भारतीय जनता party
It was
विजय जी से सुन लेते हैं।
जनसंघ से, जनसंघ से भारतीय जनता पार्टी का जन्म हुआ। बहुत पहले से हमारा स्टैंड बड़ा क्लियर था कि भारतीय जनता पार्टी, ये जो विस्थापित लोग हैं रिलीजियस प्रोसिक्यूशंस के कारण यहाँ पे हिंदू आए हैं, हिंदू जो वहाँ से आए हैं उनके बारे में हम रिफ्यूजी मानते हैं और उनको हम सिटीजनशिप देने के लिए तैयार थे। ये हमारा कोई नया नहीं है कि हम कभी कुछ बोलते हैं कभी कुछ बोलते हैं, बहुत पहले से था। आज भी हमारा वही स्टैंड है कि हम इनको जो सिटीजनशिप देंगे। अब कोई आदमी, हमने लोकसभा में बिल लेकर के आया, लोकसभा में बिल लेके आया, अब राज्यसभा में समय कम है, एक दिन दो दिन, उसके बाद से हमारी सरकार है, हम तो चाहते हैं कि भाई किसी तरीके से असम को कैसे हम सुरक्षित रख सकें। आज असम की सुरक्षा अस्मिता का बात है। आप कभी असम की सुरक्षा और अस्मिता की बात नहीं, पहले, पह,
असम पहले भी सुरक्षित था, असम पहले भी सुरक्षित था,
अभी अभी एक और एक और इशू मुझे
वो तो आप देखिए ना कहाँ कहाँ आप लेके गए असम को,
असम पहले भी
आप लोगों से एक और
कहाँ ले गए, कुछ
सुरक्षित था,
एक और
नहीं था,
असम बहुत अच्छा प्रगति कर रहा था। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि
रहा होता तब तो आपको मिलता
चलिए we will
पूरे धरती का आविष्कार 2014 में हुआ है और पूरा धरती 2014 से चलने लगा, ऐसा नहीं है।
चलिए
नहीं।
देखिए असम पहले भी प्रगति कर रहा था और आज भी प्रगति कर रहा है, हमें उस पर कोई दो राय नहीं है।
लेकिन लेकिन पहले
बट
Let's move on,
पहले विकास,
हम ये कह रहे हैं,
आगे बढ़ते हैं, दूसरे इशू पे बात करते हैं।
पहले कनेक्टिविटी की बात कीजिए ना, आप एयर कनेक्टिविटी की बात कीजिए, रेल की
विकास,
चलिए उस पर भी आ जाइए, उस पर भी आइए, आइए उस पर भी आइए, बिल्कुल आइए उस पर।
बात कीजिए, वाटर के ऊपर में बात कीजिए, कहीं विकास की तो बात कीजिए।
विकास जी आपसे जानना चाहते हैं कि आगे के लिए आप एजीपी का फ्यूचर आपके हिसाब से आपको क्या लगता है? क्या बीजेपी के साथ आने से ऑफ कोर्स जैसे आप लोग बोल रहे हैं कि भाजपा को काफ़ी फायदा हुआ है, लेकिन एजीपी को काफ़ी नुकसान हुआ है, तो आगे के लिए एजीपी का क्या फ्यूचर क्या है?
देखिए, 2000 के बाद से अगर आप एजीपी का स्टडी करिए, उसने कितना उसका वोट शेयर क्या रहा है, सीट शेयर क्या रहा है, तो AGP has witnessed a persistent political decline. Now, if you see, the moment of revival for AGP was only witnessed when it forged alliance with the BJP in 2016 assembly election. Mm. It could not open its account even in 2009, uh, 2014 Lok Sabha election, and that is what compelled it to forge an alliance. But the way seats were distributed to AGP, uh, clearly it was very difficult for AGP to win all those seats. Like Barpeta, uh, the, the, the three seats that were given to AGP were not an easy seat.
ji. hmm, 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 Hmm.
The, the route to revival of AGP lies if the alliance remains intact in 2021 and AGP demands and negotiates over significant number of seats in Upper Assam and uh, Barak Valley and some seats in the Lower Assam like Guwahati and Mangaldoi.
तो आप बोल रहे हो कि एजीपी का सर्वाइवल का के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो भाजपा के साथ रहे।
State politics, AGP, it, you know, it, no, no, I'm not saying that it, it should remain with BJP.
But, but my larger question also is, हाँ, with Bhajpa, yeah,
What I'm saying, if it has to remain with BJP, mm. it has to be tough in regard to negotiation over seats.
asking for seats.
You know, the, the real reason why BJP has been, uh, ha, uh, they may be accommodated.
Okay, हाँ,
There are ways in which you accommodate their allies.
लेकिन as an individual party, you know, as a regional party, uh, AGP was born out of the, um, Assam movement. तो कहीं पे, you know, uh, doesn't it mark the end of one of the regional parties?
Yeah, they can see the, the, the alliance.
Uh, कहीं पे मेरा, मेरा, uh, larger question ये भी है कि ये जिस तरह से नेडा का गठ-, गठन हुआ और अभी जो, um, परिणाम आया है, उससे does it also sound the death, uh, knell for all the regional parties?
Yeah, uh, that is what. No, if you see, except for AGP, all other regional fronts have done well, like NDPP, NPP, NPF. Uh, all these parties have, uh, MNF, they have won seats.
MNF.
SDF could not win seat because in Sikkim there was a emergence of new party, SKM.
Yes.
So it's not that regionalism is dead. It's just that the regionalism has transformed itself and aligning with the new political forces in the state.
Hmm.
But the AGP case is very peculiar, as you rightly pointed out, that it emerged out of Assam movement and then uh, it is not being able to revive itself in the Lok Sabha.
Okay.
But uh, what I feel, and this is my perception and prediction, that AGP would remain, uh, remain strong in state assembly elections because there it sees a lo- lot more space to negotiate for good seat.
Hmm hmm
But if AGP is not accommodated with good seats, I don't think that the alliance would stay because it's difficult.
hmm okay.
It's difficult for party like AGP.
तो विजय जी, आप लोग क्या तैयार होंगे to offer better seats to AGP?
देखिए, ये क्या है कि <clears throat> मैं एजीपी और बीजेपी के अलायंस के प्रॉस्पेक्ट पे और अभी जो स्थिति है उसके बारे में बहुत ज़्यादा कमेंट करना उचित नहीं समझता हूँ। इसलिए नहीं समझता हूँ कि दोनों का जो मिलन है, ये मित्रता जो है, ये फ्रेंडशिप जो है, for not the AGP, not for the only BJP, this is for the unity of the Assam, security of the Assam and for the people of the Assam. आज ऐसा नहीं है कि अगर एजीपी को कोई एमपी नहीं मिला तो इसका मतलब है कि एजीपी खत्म हो गई, रेजिस्टेंस खत्म हो गया। सवाल ये नहीं, सवाल ये है कि दोनों मिलकर के इस देश की जनता और असम की जनता की सेवा करने के लिए हम कितना आगे बढ़ते हैं। क्योंकि जब हम मित्र हैं तो हमारा मित्र कहीं एक जगह है, कहीं एक जगह नहीं है, ये बहुत बड़ा विवाद का विषय हमारे बीच में कभी रहा नहीं। वैसे भी एजीपी को देखें आप तो 2009 देखिए, 2014 देखिए या 2004 देखिए, आप देख के देखिए तो पार्लियामेंट में कहाँ बहुत ज़्यादा लोगों ने हमेशा असेंबली के अंदर में भाई हम रीजनल पार्टी को देते हैं, और जब पार्लियामेंट की बात आती है तो हम कांग्रेस या बीजेपी को देखते हैं। तो हमारा, हमारा मेन उद्देश्य एक्चुअली एजीपी के साथ या एजीपी हमारे साथ आने का और हम एजीपी के साथ जाने का यही था कि हमारे मित्रता का, हमारे गठबंधन का आधार सिर्फ यही था कि हम गुड गवर्नेंस कैसे करें, हम जनता की सेवा कैसे कर सकें और हम चीज़ों को डिलीवर कैसे कर सकें। देखिए नेटवर्क, आज आप मानिए नहीं मानिए कि भारतीय जनता पार्टी के पास जो हमारा ऑर्गेनाइजेशनल जो सेटअप है किसी राजनीतिक पार्टी के पास में नहीं है। हमने एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ गुड गवर्नेंस के साथ साथ आज आप देखिए layer, state level, district level, district के नीचे में ब्लॉक, ब्लॉक के नीचे में हमने शक्ति केंद्र और शक्ति केंद्र के नीचे बूथ, वहां भी हम नहीं रुके, हम पृष्ठा प्रमुख यानी कि 60 वोट
पन्ना प्रमुख।
के ऊपर भी,
60 वोटर के ऊपर भी हमारा एक कार्यकर्ता खड़ा है कि यह 12 फैमिली को आप देखो और हमारी नीतियां, हमारे जो स्कीम्स है आप तक पहुंचाएं, कहीं कोई कमी है आप हमें बताएं। तो इस तरीके से क्या है कि बोथ वे ट्रैफिक, हम उनसे बात करते हैं, वो हमसे बात करते हैं।
So that is one of your big विनिंग फार्मूला factors.
ये हमारे संगठन का मूल आधार था। ये आज बताइए किसके पास में है? तो जब हम राजनीति करने के लिए जा रहे हैं, पॉलिटिकल पार्टीज बना रहे हैं, तो ऑर्गेनाइजेशंस का ढांचा भी होना चाहिए। आपके पास में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है ऑर्गेनाइजेशंस का, तो आप कोई भी नीतियां लेकर के आए कुछ नहीं होगा।
Gaurav ji, गौरव जी उसके बाद आपके पास आते हैं। हाँ
अच्छा, मैं नहीं समझ पा रहा कि किस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बोल रहे हैं कि उनके पास ढांचा नहीं है, ये मेरे समझ के परे है।
मैं आपके कांग्रेस के बारे में बात कर रहा हूं, मैं आपके, आपकी बात करूंगा, मैं दूसरे की बात नहीं करता हूं, क्योंकि मैं मित्र दल की बात कभी नहीं करूंगा, क्योंकि हमारे मित्र हैं उनके लिए हम हैं।
देखिए, हाँ, तो ऐसा है कि हाँ, क्योंकि आज आपका शादी हुआ हुआ है, कल आपके तलाक हो जाएंगे तो आप उसके बारे में भी बोलने लग जाएंगे।
नहीं नहीं गौरव जी एक ठीक है कंप्लीट कर लीजिए आप।
देखिए, मैं, मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। देखिए, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर ऐसा है कि कांग्रेस एक बहुत पुरानी पार्टी है, ठीक है, और हमें ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर हमारा जितना स्ट्रांग है, जिस हद तक हम लोगों से जुड़े हुए हैं, ये हम समझते हैं। पर इसका क्या है कि ये जो हमारी the entire debacle of this elections The Congress has uh, debacle uh, in this entire election, we need to understand various reasons. It is not only because of the organizational setup कि BJP has organizational setup कि इनका कि, कि ये I understand but इसका मतलब ये नहीं कि आपके पास बहुत ज़्यादा अच्छा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है, बाकी किसी पार्टी के पास ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर नहीं है, ऐसा नहीं है।
Now, I'm not saying that. I'm not saying that that is only one factor, but that's an important factor for us also.
मेरे को लग रहा है एक्साइटमेंट है, अभी आप लोग जीते हुए हैं तो आप इस तरह के अभी इन दिनों ये सब ये ऐसी ऐसी बातें निकलते रहेगी, मैं समझता हूँ। बट देखिए आपको थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा सा विनम विनम्रता पूर्वक आप चीज़ को समझिए कि
नहीं, आपको या, आप शायद आपको याद नहीं है कि माने नहीं, मैं मैं एक एक बात कर दूं, इंटरप्ट करता एक एक सेंटेंस में खत्म करूंगा। नेशनल प्रेसिडेंट राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने यहाँ पे आकर के सम्मेलन किया था और हमारे पृष्ठा प्रमुख के साथ किया था। कोई हम आज ये बात नहीं कर रहे हैं, हम बहुत पहले से बात कह रहे हैं।
देखिए पृष्ठा प्रमुख आप जो चलाते हैं हम उसको बूथ मैनेजमेंट बोलते हैं, और बूथ मैनेजमेंट का हमारे पास भी वही फॉर्मेट है जिस तरह से आप चलाते हैं, हम उसका नाम दूसरा दे के रखे हैं। हम हम ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर सुनिए, ऑर्गेनाइजेशन सुनिए, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर सभी सुनिए, सारी पॉलिटिकल पार्टीज के पास
तो हम वही कहना चाहते हैं कि हमारे पास फीडबैक था कि हम 300 के पार जाएंगे, आपके पास जो फीडबैक था आप कहां चले आए, आप देख लीजिए।
वही तो।
आपका प्रेडिक्शंस, हमारा प्रेडिक्शंस कहां अंतर हो गया
ऑर्गेनाइजेशनल सुनिए,
कहाँ है?
बताइए, ये ये बताइए मेरे को, इसका जवाब दीजिए।
देखिए देखिए अंतर तो वाजपेयी के टाइम पे भी बहुत हुआ था, उस वक्त भी आपने प्रमोद महाजन थे आपके लीडर, वाजपेयी जी आपके लीडर थे, उस वक्त भी बहुत प्रिडिक्शन हुआ था, क्या हुआ? देखिए इस तरह की बातों का मैं समझता हूँ कोई अंत नहीं है। इलेक्शन इलेक्शन देखिए, क्योंकि दो, दो नहीं, अब अब जब आप शाइनिंग इंडिया के
अंत अंत है, अंत ये इंट्रोस्पेक्शन, राइट? आप जो है आप
जो जो
शाइनिंग इंडिया के मुद्दा पे
अभी भी अभी भी आत्मविश्लेषण करने को तैयार
कांग्रेस कल करने वाले हैं सीडब्ल्यूसी मीटिंग में
देखिए, शाइनिंग
नहीं है।
इंट्रोस्पेक्शन, एक इनको मौका देते हैं,
इंडिया इतना बड़ा मुद्दा था, आप समझ रहे थे आपकी सरकार बनने वाली है, आप खलास
देखिए
निहार को,
हो गए।
मैं मैं इसमें एक ही बात, मैं दो तीन मैं देख सुन रहा था तो मैं दो तीन मुद्दे एक साथ कहना चाहूँगा।
निहार को मौका देते हैं, फिर विकास जी आपके पास। हम्म
पहली बात, आप लोगों ने नेडा के बारे में कहा कि रीजनल पार्टीज को क्या वीक करना है।
हम्म क्रश कर जाएंगे।
ये नेडा का जो गठन हुआ था इसको मतलब मेन स्ट्रीम के साथ, भारत के राजनीति के साथ जुड़ा जुड़ने के लिए इसका संघ गठन किया गया था। इसको किसी को तोड़ने के लिए, रीजनल पार्टीज को तोड़ने के लिए नहीं। जैसे विकास जी आपने कहा कि असम को छोड़ के एबी एजीपी को छोड़कर बाकी सारे में तो अच्छा ही है, ठीक है।
सो, कहीं पे कहीं पे एजीपी का जो कहीं पे भी उनका जो they have drawn a blank, इसका कारण क्या कहीं पे ये भी हो सकता है कि आ, कहीं पे जो असमीज लोगों का जो सेंटिमेंट है was that hurt somewhere?
नहीं, ऐसी बात
Because पहले वो लोग निकल गए because they were because Bhajpa और एजीपी का stand on citizenship bill is absolutely diverse, both are opposed to each other on citizenship bill. फिर वापस आते हैं गठबंधन में, क्या उस वजह से कहीं पे एजीपी का नुकसान हुआ है?
देखिए, नहीं नहीं ऐसी ऐसी बा, ऐसी बात नहीं है अनितम जी। एक्चुअली आप देखिए, ठीक है, कैब का अगेंस्ट हो रहा था, एजीपी के अगेंस्ट कर रहे हैं, लेकिन हम लोग अपने स्थिति पर, भाजपा अपने स्थिति पर तब भी अटल थे, अब भी अटल है। और आप अगर उसको देखेंगे देखेंगे कि एजीपी भी वही कह रहा था कि हम अगेंस्ट में हैं, लेकिन असम और असम के लोगों के लिए ये गठबंधन किया, protection.
Protection and promotion of the security.
हाँ, और एक बात है, जो बरपेटा है वो उन लोगों का इतना खराब हम लोगों का नहीं था। बरपेटा में हम लोग बहुत आगे चल रहे थे। हाँ, ऐसा कुछ सर्कमस्टेंसेस आ गया होगा जिस वजह से हम लोग पीछे चले गए, Lost हो गए।
Finally lost the seat.
तो ऐसा बात नहीं है। और अगर जब संगठन के बारे में बात चल ही रहा है तो मैं भी कहना चाहूंगा, हम लोग जब पन्ना प्रमुख तक हम है तो हम लोग उसका काम कर रहे हैं, हम लोगों का संगठन है, हम लोग उसका रिजल्ट भी तो दिखा पा रहे हैं।
Hmm.
कांग्रेस तो ठीक है, वो लोग भी कथन कर रहे हैं, उस नाम अलग दे रहा है, लेकिन उन लोगों का देखिए आप, जो अमेठी उनका दुर्ग था वही तो उन लोगों के हाथ से चला गया ना। तो क्या हो रहा है, हम उसके बारे में बात कर रहे थे, हम उसके बारे में बोल रहे थे कि संगठन को, नाम का संगठन और संगठन को चलाना वो अलग-अलग होता है।
देखिए मैं मैं एक बात कहना
बस मैं इसका एक छोटा सा, आपका पन्ना प्रमुख मध्य प्रदेश में क्या कर रहा था विधानसभा के समय, आप क्यों हारे?
गौरव या
आपका पन्ना प्रमुख अगर इतना ही एक्टिव था तो आप छत्तीसगढ़ में क्यों इलेक्शन हारे? आपका पन्ना प्रमुख इतना ही एक्टिव था तो आप राजस्थान में क्यों इलेक्शन हारे? आपका पन्ना प्रमुख इतना ही एक्टिव था तो आप पंजाब में क्यों डिबैकल हुआ?
हम लोग इसलिए तब ठीक है, ठीक है, इसका मैं आंसर दे दूंगा।
सुनिए मेरी बात मैं कंप्लीट कर लेता हूँ कि देखिए इसमें क्या है ना कि अभी बड़ी बड़ी बातें करना, क्योंकि आप जीत के आए हो
बड़ी बड़ी बातें नहीं है, आप लोग
ठीक ठीक है,
और, और आप इस तरह
समझ नहीं रहे
मैं इसका आंसर दे, देना
के बातों को करेंगे कि आपका
हैं।
चाहूंगा, इसका जवाब मैं
ये
हाँ,
ऑर्गेनाइजेशन सेटअप
देना चाहूंगा।
पहले उन खत्म कर ले।
बहुत स्ट्रांग है, बहुत इफेक्टिव है, बाकी ऑर्गेनाइजेशन सब सो रहे हैं, उनके पास कोई काम नहीं है, वो काम करना नहीं जानते। तो these are the statements. मेरे को लगता है आज आप लोगों को इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। आप विनम्रतापूर्वक इस चीज को स्वीकारें कि आप जीते हैं।
हम भी विनम्रता पूर्वक आप लोग ठीक है, ठीक है, कर लीजिए।
अब मेरी बात पूरा कंप्लीट कर लेने दीजिए। और, और देखिए पन्ना प्रमुख ऐसा है कि आपका स्ट्रक्चर कैसा है वो आप जाने, या आपका व्यू पॉइंट है, मेरे को उसमें कमेंट नहीं करना है कि आप लोग कैसे करते हो नहीं करते हो। तो मैं ये समझदारी आपसे भी रखूंगा कि आप दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर ये कमेंट मत ना करें कि वो कैसे काम कर रहा है, वेदर it is effective और not. Effective है नहीं है ये हमारा मैटर है, हम विश्लेषण करेंगे, और इफेक्टिव नहीं है तो हम इसे सही भी करेंगे। बट
ठीक है, वो
चलिए,
इसका मतलब ये नहीं है कि आपका पन्ना प्रमुख
मैं उसका एक ही एक ही लाइन में आंसर देना।
हाँ प्लीज या
ठीक है, आपने बोला था पन्ना प्रमुख है तो यहाँ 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 क्यों क्यों हारे? ठीक है, वहां पे तब काम चल रहा था तो हम लोग उस टाइम रिजल्ट नहीं दे पाए। अगर ठीक है,
क्यों नहीं दे पाए।
नहीं नहीं, आपको शायद आपको इसीलिए मैंने कह रहा हूं, आप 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 नहीं, नेहांद्र शर्मा, इन,
लेकिन अब जब आप लोगों का सरकार हो गया तो आप लोग जब आपका सरकार हो गया तो राजस्थान में आप लोग एक भी सीट क्यों नहीं रख पाए?
ओके विकास
इनको इनको पता ही
मध्य प्रदेश में क्यों
जी,
नहीं है। मैं
नहीं रख पाए?
विकास जी,
छत्तीसगढ़ में क्यों नहीं रख पाए आप
राजस्थान में गया था, मैं कैंपेन कर गया
विकास जी, क्योंकि
लोग सीट?
था, वहां पे नहीं था
टाइम बहुत कम है, विकास जी।
मैं
तब नहीं था, राजस्थान में नहीं
ये कंसेप्ट,
मैं एक मैं एक बात कहना चाहूँगा कि देखिए जो ऐसा नहीं है कि एजीपी इस चुनाव में बहुत बुरा परफॉर्म की है।
रोक पाए ना।
हमारा अगर अल्टीमेट एनालिसिस सीट पे जाता है तो AGP could not get a seat, but ऐसा नहीं है कि एजीपी को रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा है।
but percentage of vote.
AGP Deepak Das was fight in the fight till the last count.
Okay, right, absolutely, yes,
I said and I I firmly believe that uh, you know there are ways to accommodate uh, uh, AASU politics and AGP politics, and probably they have accommodated through accommodating Tapan Gogoi and also the Kaliabor candidate.
right,
Mm. That was that, that is their strategy of social alliance.
strategy Ji,
But somewhere down the line, uh, if you see, uh, the alliance has helped arrive, uh, AGP, because with less number of, with, with less percentage of vote share, AGP could get significant number of seats in the present government.
Okay,
In the future, it would again depend upon, uh, upon its strategy of negotiation to get not only good number of seats, but also uh, good location of seats.
right, okay. Finally समय बहुत ही कम है, गौरव आपसे जानना चाहेंगे, कल आप लोगों का सीडब्ल्यूसी का मीटिंग है, What are the things you think is going to come up tomorrow और आप लोगों का फ्यूचर के लिए what will be your revival strategy?
देखिए, सीडब्ल्यूसी की मीटिंग कांग्रेस की एक सबसे हाई लेवल मीटिंग है and it's a core committee, Congress working committee की मीटिंग होती है।
जी।
मेरे को लगता है कि इसमें, अ, कई सभी कारणों का विश्लेषण किया जाएगा कि the reason behind the debacle of the Congress in this recent elections. और जो मेरा व्यू पॉइंट है, definitely Congress, uh, is down but we are not out. Organisation structure से लेके अलायंस पॉलिटिक्स को लेके, रीजनल इम्बैलेंस को लेके, इंडिजिनस पीपल के सेंटिमेंट्स को लेके, there are many, uh, no, uh, view points जिस पे हमें वर्कआउट करना पड़ेगा।
ऑलरेडी बहुत रेजिग्नेशंस आज हमने देखा है, तो
And we are hopeful that, uh, leadership is definitely, uh, will introspect in, uh, on, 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 on the entire aspects of the each and every segment.
और लास्ट में एक और बात मैं जानना चाहूँगी, आज हम लोगों ने बहुत सारे रेजिग्नेशंस देखा है, like your uh, Amethi campaign uh, in charge, your Orissa in charge, uh, Karnataka in charge, many of them have resigned. So more resignations coming?
देखिए, जस्ट एक, एक ही लाइन इसमें कहना चाहूँगा कि success has many feathers and failure has none. देखिए, जब आपकी पार्टी जीतती है तो खराब से खराब नीति भी आपके लिए बहुत अच्छा बन जाता है। अमेरिका कोई टाइम पे कांग्रेस के लिए, बीजेपी के लिए बहुत खराब था, बट आया तो उन्हीं को उनको कंटिन्यू करना पड़ा। तो देखिए, टाइम एंड अगेन समय परिवर्तन होता है और परिवर्तन के साथ आपको चीज़ों को भी परिवर्तन करते रहना पड़ता है। It is, it is not constant, it is changing. So मेरे को ऐसा लग रहा है कि, uh, things have changed in a recent past. और रही बात रेजिग्नेशंस की, ऑल डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हर पार्टी में रहता है। लोगों में आज, अ, भावनाओं को थोड़ा ठेस पहुंचा है कि, अ, डिबैकल इतना खराब से हुआ है कांग्रेस का, but time will say and will again be back. I don't have, uh, much to say on that.
Right. चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का मेरे साथ जुड़ने के लिए। अगले सोमवार तक गुड नाइट।